Hello Friends, आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी कुछ important tips. जब हम केक बनाते हैं तो फ्रेंड्स कई बार हमें इस बात का डर लगता है कि कहीं थोड़ी सी गलती के कारण हमारा केक या मफ़िन या कप केक जो भी हम बना रहे हैं उसका टेस्ट ख़राब ना हो जाए। तो अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, कुछ इजी tips आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इन tips को आप ज़रूर फॉलो करना जब केक बनाओ तो। तो फर्स्ट है फ्रेंड्स फ्रेश इंग्रेडिएंट। जब भी हम केक बनाते हैं तो हमेशा फ्रेश इंग्रेडिएंट का ही इस्तेमाल करना है। कई बार ऐसा होता है किचन में हमने बहुत दिन का पड़ा हुआ मैदा, baking पाउडर या बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर लेते हैं केक बनाने टाइम, जिस वजह से हमारा केक जो है वो फूलता नहीं है। इसलिए फ्रेश इंग्रेडिएंट यूज़ करने हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स टेम्परेचर, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है कि हमने फ्रिज में से चीज़ निकाली और इमीडिएटली केक बनाना स्टार्ट कर देते हैं, तो ये भी एक वजह है कि जिससे केक आपका सॉफ्ट नहीं बन पाता है। केक बनाने से पहले सारे इंग्रेडिएंट जो है रूम टेम्परेचर पे ही होने चाहिए। नेक्स्ट है, जो भी केक में हम यूज़ करें baking पाउडर, बेकिंग सोडा, उसकी एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक करें। तो फ्रेंड्स परफेक्ट केक बनाने के लिए आप जिस टिन में भी केक का बैटर डालने वाले हैं उसका साइज़ परफेक्ट होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आप एक कप मैदे से केक बना रही हैं तो उसके लिए सेवन इंच का टिन लें। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि आपने बैटर डाल दिया, केक जब फूलता है तो वो डीफॉर्म हो जाए, तो इन चीज़ों का आपने खास ध्यान रखना है। जो भी आप फ्रेंड्स इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं उसको एकदम मेजरिंग से लेना है। जो भी आप बर्तन चम्मच इस्तेमाल कर रहे हैं उसका एकदम परफेक्ट मेजरिंग होनी चाहिए। कोई भी चीज़ केक में अंदाज से नहीं डालनी है। केक में बेकिंग सोडा ज़्यादा नहीं डालना, उससे क्या होगा केक आपका फूल तो बहुत जल्दी जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि ओवन से हम जब केक निकालते हैं तो केक को रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि जल्दी में आपने केक को फ्रिज में रख दिया या फिर पंखे के नीचे कर दिया, तो उससे क्या होगा कि केक जो है वो कड़क हो जाता है। आपने कई बार मेरी वीडियो में देखा होगा कि मैं केक के ऊपर एक कपड़ा रख देती हूँ, उसकी ये रीज़न है कि वो ऊपर से सूखता नहीं है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है कि केक का बैटर अगर आपका थिक है उसको आपने थोड़ा सा पतला करना है तो उसमें दूध ही डालना है, पानी नहीं डालना है। और दूध जो है वो एकदम रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, तभी आपका केक जो है वो सॉफ्ट बनेगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है, अगर आप चाहते हैं कि आपका केक फूले और सॉफ्ट बने तो आप आटा या बैटर में थोड़ा सा आधा चम्मच इनो भी मिला सकते हैं, उससे भी आपका केक जो परफेक्ट राइस होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है, रुई जैसा सॉफ्ट केक बनाने के लिए आप वेनिला एसेंस का इस्तेमाल करती हैं और उसमें फ्लेवर भी आता है। अगर आप ज़्यादा वेनिला एसेंस डाल देते हैं तो वो केक जो है थोड़ा हार्ड हो जाता है और केक के बैटर को स्पॉन्जी बनाने के लिए आप दही का इस्तेमाल कीजिए और केक को और ज़्यादा टेस्टी बनाना है तो बैटर में खोया भी आप डाल सकते हैं। उससे केक का जो फ्लेवर है बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाता है और केक भी हमारा सॉफ्ट बनता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि केक जो है हमारा कोई भी सेलिब्रेशन हो, बर्थडे हो, एनिवर्सरी हो, बेबी शावर हो, इवन न्यू ईयर हो, हर मौके पे केक तो बनता ही है। तो कोई भी खुशी का मौका बिना केक के पूरा नहीं होता है। इसलिए केक जो है हमारा बहुत ज़रूरी पार्ट है कि हर मौके पे केक बनाना है। और सभी को फ्रेंड्स, बहुत सारी मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किए हैं जिसमें मैंने आपको केक बना के दिखाया और बड़े इजी तरीके से बनाया है। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो है, तो फ्रेंड्स जब भी हम विंटर्स में केक बनाते हैं तो कुछ ना कुछ नट्स ज़रूर डालते हैं, जैसे बादाम, काजू, किशमिश, पिस्ता भी डाल देते हैं, टूटी फ्रूटी, अखरोट। तो ये सब चीज़ें हम मिक्स करते हैं। तो उसे आपने मिक्स करने से पहले एक बाउल में निकालना है, थोड़े से मैदे से कोट करना है और उसके बाद अपने केक के बैटर में डालना। उससे क्या होगा कि यूनिफॉर्मली स्प्रेड हो जाएगा। और फ्रेंड्स नेक्स्ट है, केक बनाते समय एक बार आपने बेकिंग ट्रे या फिर कंटेनर जो है ओवन या कढ़ाई में रख दिया तो बार बार उसका दरवाज़ा या ढक्कन नहीं खोलना है। उससे क्या है कि केक का जो टेम्परेचर है वो ऊपर नीचे हो जाएगा और केक जो है आपका ख़राब हो जाएगा। इस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है। ओके, तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स मिक्सिंग। सॉफ्ट और स्पंजी केक के पीछे का सबसे बड़ा सीक्रेट जो है उसके की सही से मिक्सिंग करनी। केक के बैटर को कभी भी तेज़ी से नहीं फेंटना है, उसको हल्के हाथ से फेंटना है, एक ही डायरेक्शन में उसको फेंटना है, तभी आपका केक जो है अच्छी तरह से फूलेगा। और कौन सा इंग्रेडिएंट कब डालना है फ्रेंड्स, इसका जो डिटेल है आप मेरी वीडियो वॉच कर लें जो केक की है, तो ज़रूर वॉच करना, आपको पूरे आपके जो सीक्रेट्स हैं आपको मतलब क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, ओवन हो चाहे कढ़ाई में आपने केक बनाना है उसको प्री हीट ज़रूर करना है। ऐसा नहीं आपने करना है कि केक पहले रख दे उसके बाद प्री हीट करना, बिल्कुल नहीं। केक को बेक करने से पहले अगर आप ओवन में बना रहे हैं तो 180 डिग्री पे प्री हीट करना है, अगर कढ़ाई में बना रहे तो उसको 10 मिनट पहले आपने प्री हीट करना, उसके बाद ही कंटेनर आपने बीच में रखना है। और उसके बाद रखने के बाद आपने 40-45 मिनट कढ़ाई में लगते हैं, बार बार उसको 10-10 मिनट के बाद चेक नहीं करना है, नहीं तो फिर टेम्परेचर आपका ऊपर नीचे हो जाएगा और केक आपका हो जाएगा ख़राब फ्रेंड्स, फिर मत कहना, है ना। तो ये सारे टिप्स मैं आपको केक बनाने टाइम भी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो फ्रेंड्स आई होप आपको आज की वीडियो जो है पसंद आई होगी। जो भी टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं वो उसको फॉलो कीजिए, केक बनाइए फ्रेंड्स, पक्का केक अच्छा बनेगा आपका। और मुझे कमेंट करके बताना कि आज की वीडियो आपको कैसे लगी। Okay, bye bye.